हेलो बच्चो आज हम A, B, C, D और 1, 2 लिखेंगे और पढ़ेंगे चलिए देखिए मेरा पास क्या है यह है बेबी कलर देखिए यह है ब्लू कलर यह है स्काइब ब्लू कलर यह है औरेंज कलर यह है पिंक कलर यह है पर्पल कलर आज़िए कितने सारी कलर्स है हमारा पास चलिए अब अब हम कलर का नाम जान लेते हैं यह है एills कितने सारी कलर्स है हमारा पास यह कौन सा कलर बच्चो चलिए देखते हैं यह है ग्रीन कलर यह कौन सा कलर बच्चो यह है ग्रीन कलर यह कौन सा कलर बच्चो पिंग कलर यह कौन सा कलर बच्चो पिंग कलर यह कौन सा कलर है बच्चो यह है ब्लू कलर ब्लू कलर यह कौन सा कलर है बच्चो यह है औरेंज कलर यह कौन सा कलर बच्चो औरेंज कलर यह कौन सा कलर बच्चो यह है परपल कलर यह कौन सा कलर बच्चो यह है रेड कलर यह कौन सा कलर बच्चो रेड कलर चली अब हम लिखेंगे A A for Apple A for Apple A के बाद क्या होता बच्चो A के बाद B B for Ball B for Ball B के बाद क्या होता बच्चो B के बाद C C for Cat C for Cat C के बाद क्या होता बच्चो C के बाद D D for doll D के बाद क्या होता बच्चो D के बाद E E for elephant E for elephant E के बाद क्या होता बच्चो E के बाद F F for fish F for fish F के बाद क्या होता बच्चो F के बाद G G for got G के बाद क्या होता बच्चो G के बाद H H for hen H for hen H के बाद क्या होता बच्चो H के बाद I H के बाद I I for ice cream I for ice cream I के बाद क्या होता बच्चो J J for J for juice J for juice अब हम One to लिखेंगे ये क्या बच्चो One One के बाद क्या होता है बच्चो One के बाद Two One के बाद Two Two के बाद क्या होता बच्चो Two के बाद Three Two के बाद Three ठी के बाद क्या होता बच्चो ठी के बाद फोर ठी के बाद फोर पोर के बाद क्या होता बच्चो फोर के बाद फाइब फोर के बाद फाइब यह क्या है बच्चो फाइब 5 के बाद क्या होता बच्चो, 5 के बाद 6, 5 के बाद 6, 6 के बाद 7, 6 के बाद 7, 7 के बाद 7, बच्यो 7 के बाद 8, 7 के बाद 8, 8 के बाद क्या होता बच्यो? 8 के बाद 9 8 के बाद 9 9 के बाद क्या होता बच्चो 9 के बाद 10 9 के बाद 10 10 10 10 10 11 12 12 12 13 14 15